कटिहार की घटना आई ओपनर है और उस पर अगर सरकार आंख बंद किए रहेगी तो ये घटनाएं बढ़ेंगी। ये कटिहार की घटना पहली घटना नहीं है। इस तरह का गैंगवार पटना ज़िले में भी हुआ और दियारा में हमने तो बहुत कोशिश करके एक चौकी भी बनवाई थी, वो चौकी भी हटा दी इन लोगों ने।
नमस्कार, मैं रिया और आप देख रहे हैं Bihar Inshots. आज से Bihar विधानमंडल का शीतकालीन सत्र शुरू हो रहा है और पहली बार बीजेपी विपक्ष में बैठी है और इसको लेकर अब सरकार को भी घेरती हुई नजर आ रही है। लगातार आपको बता दें कि पहली बार जो बीजेपी अब विपक्ष में बैठी है लगातार सरकार को घेरने का प्रयास कर रही है। इसी बीच shahnawaz hussain ने भी क्या कुछ कहा है, किस तरीके से अपराध को लेकर बातें कही है, वो आप सुने।
देखिए, कटिहार कहने को है, वो भागलपुर के पिरपैंती और कटिहार के बीच का इलाका है। वहाँ पर बराबर इस तरह की घटना कलई को लेके होती है और दियारा में हमने तो बहुत कोशिश करके एक चौकी भी बनवाई थी, वो चौकी भी हटा दी इन लोगों ने। इसी की वजह से वहाँ पर इतनी बड़ी तादाद में अपराध और अपराधियों का मन बढ़ गया। और अभी चर्चा हो रही है कि कटिहार में हुआ और यहाँ क्या हुआ था, बगल में पटना में डीजीपी के ऑफिस से बगल में कि जब इन्वेस्टर मीट हो रहा था जिस दिन, जहाँ उस दिन कितने लोग बालू के लेके मारे गए थे। ये कटिहार की घटना पहली घटना नहीं है। इस तरह का गैंगवार पटना ज़िले में भी हुआ बालू को लेकर, और वहाँ होता है कलई और ज़मीन ज़मीन को लेकर। और जिस तरह की घटना हुई है वहाँ पर एक परमानेंट चौकी बनानी चाहिए, लेकिन अपराध और अपराधियों का मन बढ़ गया है, तभी तो ऐसी घटना हो रही है। और जो संख्या बताई जा रही है उससे ज़्यादा लोग मारे गए। बालू वाले में भी जो मीडिया की प्रारंभिक रिपोर्ट थी और सरकार की रिपोर्ट, दोनों में अंतर था। और वो मार देते हैं और वहीं पर बालू में गाड़ देते हैं। वहाँ भी कटिहार में मार दिया गया और नदी में फेंक दिया गया, गाड़ दिया गया। तो ये बहुत दुखद है, इसको सरकार को संज्ञान लेना चाहिए और सख्त कार्रवाई करनी चाहिए। कटिहार की घटना आई ओपनर है और उस पर अगर सरकार आंख बंद किए रहेगी तो ये घटनाएं बढ़ेंगी, इसको रोका जाना चाहिए।
तो आपने shahnawaz hussain को सुना, जिन्होंने सीधे सीधे नीतीश सरकार पर हमला बोला है और कहा है कि इस सरकार में जो आपराधिक घटनाएं ज़्यादा घट रही हैं और कटिहार और भागलपुर में हुए आपराधिक घटनाओं पर भी उन्होंने बातें कही हैं। तो उन्होंने कहा कि उन्होंने दियारा क्षेत्र में जो लगातार अपराधियों का गढ़ माना जाता है कलई के लिए वहां आपराधिक घटनाएं घटती रहती हैं। उन्होंने कहा कि उनके द्वारा वहां चौकी भी बनवाई गई थी, लेकिन इस सरकार ने उस चौकी को भी हटवा दिया गया है, जिसको लेकर अब लगातार आपराधिक घटनाएं दियारा क्षेत्र में घट रही हैं। इसी को लेकर shahnawaz hussain ने सरकार पर बड़ा हमला बोला है। तो इस विषय में आप क्या सोचते हैं, हमें कमेंट कर जरूर बताएं। चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पेज को लाइक करें। साथ ही Bihar की तमाम छोटी बड़ी खबर सबसे पहले अपने पास पाने के लिए नीचे दिए गए नंबर पर जरूर मैसेज करें। वीडियो देखने के लिए आपका शुक्रिया।